Hello friends, welcome to my channel Neha's cook house and beauty spot. तो आज का हमारा स्पेशल मेनू है VEGETABLE पोहा, जिसे कांदा पोहा भी बोलते हैं, बटाटा पोहा भी बोलते हैं। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि हम VEGETABLE पोहा कैसे बनाते हैं विथ अ लिटिल ट्विस्ट। तो VEGETABLE पोहा बनाने के लिए पहले मैंने लिए पोहे। सो मैंने पोहे लेकर उसको अच्छे से नल के नीचे धो लिए। धोने के बाद मैंने उसे साइड में रख दिया। फिर मैंने एक प्लेट में उसे निकाल लिया और उसमें थोड़ा सा ऑयल स्प्रेड किया। ऑयल स्प्रेड करने के बाद मैंने उसमें कलर के लिए डाल दिया टर्मरिक पाउडर यानी कि हल्दी। फिर उसके बाद मैंने उसमें हाफ अ लेमन स्क्वीज़ करके डाल दिया। लेमन जूस से क्या होगा कि yellow colour, proper yellow colour आएगा हमारे पोहे को। So I have used lemon juice. फिर उसके बाद में मैंने अपना हाथ ही यूज़ किया और सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लिया। इससे क्या होगा कि प्रॉपर कलर आ जाएगा। नेक्स्ट मैंने एक कढ़ाई ली, उसमें मैंने डाला ऑयल। ऑयल आप आपके पोहे के क्वांटिटी के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। देन मैंने उसके अंदर डाला बघार, जिसमें था जीरा और राई। उसके बाद में मैंने डाले ग्रीन चिल्लीज़ खूब सारे। देन फिर मैंने डाले करी लीव्स यानी कि कड़ी पत्ते। उन सबको डालने के बाद मैंने उसमें डाला प्याज यानी कि अनियन। अनियन डालने के बाद मैंने उन्हें अच्छे से हिला लिया और ब्राउन होने तक पकाया। तो हमारे अनियंस जब ब्राउन हो जाएंगे उसके बाद मैंने उसमें डाले टमाटर यानी कि टोमेटो। तो वन टोमेटो मैंने लिया और वन ऑनियन मैंने लिया। सो टोमेटो अब मैं डाल रही हूँ। टोमेटो डालने के बाद मैंने हल्का सा उसे पकाया, अच्छे से मिक्स किया, देन पकाया। फिर मैंने उसके अंदर डाले पोटैटो। ये भी वन पोटैटो मैंने लिया। सो बेसिकली मैंने लिया one potato, one tomato and one onion मेरे पोहे के क्वांटिटी के अकॉर्डिंग। सो आप कम ज़्यादा इसमें कर सकते हो। सो पोटैटो डालने के बाद मैंने उसे अच्छे से मिक्स किया और थोड़ी देर तक पकने दिया जब तक कि वेजीज अच्छे से पक जाएंगे। देन उसके बाद मैंने उसके अंदर डाले हमारे मिक्स किए हुए पोहे। पोहे डालने के बाद मैंने हर सब चीज़ को अच्छे से मिक्स कर लिया। देन आफ्टर मिक्सिंग इट मैंने उसमें डाला अराउंड एक चम्मच, लाइक ऑलमोस्ट एक चम्मच, नॉट फुल एक चम्मच, लाइक थोड़ा सा मैंने इसमें डाला सॉल्ट। सॉल्ट आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। सो सॉल्ट डालने के बाद मैंने अच्छे से सबको मिक्स कर लिया। उसके बाद में मैंने थोड़ी देर तक उन्हें पोहे को अच्छे से पकने दिया। देन मैंने इसमें लिया एक छोटा सा पैन। पैन में मैंने डाला ऑयल। ऑयल डालने के बाद मैंने उसमें डाले खूब सारे ग्राउंड नट्स यानी कि फली के दाने। फली के दाने डालने के बाद मैंने उन्हें हल्का सा ब्राउन होने तक फ्राई किया।
आप देख सकते हैं फली के दाने हल्के से फ्राई हो गए हैं। उसके बाद में मैं उन्हें साइड में रख दिया। उसके बाद में मैंने एक ट्रे लिया और मेरे पोहे को जो रेडी हो गए हैं उसको उसमें डाला। डालने के बाद मैंने प्रेजेंटेशन के लिए हल्का सा नींबू स्क्वीज़ किया उसके अंदर। नींबू स्क्वीज़ करने से you know अच्छा टेस्ट आता है पोहे में। अ, अंदर से आप डालेंगे तो इतना अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। ऊपर से अगर आप लेमन का जूस स्प्रेड करोगे ना तो अच्छा टेस्ट आएगा पोहे में। आफ्टर that मैंने उसमें डाला कोकोनट पाउडर। तो ये है coconut powder, the secret ingredient. Coconut powder डालने से भी पोहे में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो आप जब प्रेजेंट कर रहे हो पोहे को, जब आप ऊपर से कोकोनट पाउडर उसके अंदर स्प्रिंग डाल दो। उसके बाद में ऊपर से मैंने डाले हमारे फ्राई किए हुए ग्राउंड नट्स। ये भी आप ऊपर से डालें, अंदर से डालने से वो नरम हो जाते हैं फली। सो ऊपर से डालने से वो ऐसे क्रैकल रहते हैं। नेक्स्ट मैंने हमारा जो एवरग्रीन है कोरिएंडर लीव्स स्प्रिंकल किए उसके ऊपर। And this is the final look of the poha. So इस तरह से मैंने उसे प्रेजेंट किया। कलर देखिए कितना अच्छा आया है, proper yellow colour because of that mixing. So this is the recipe guys. Thanks for watching my video. ये मेरा चैनल का नाम है। अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो please do like, share, comment and subscribe to my.